आप सभी के स्वागत बात करेंगे यहाँ पर एक शानदार स्टॉक के बारे में दोस्तों, जिसमें शेयर होल्डर की किस्मत कल बदलते हुए आपको नजर आ जाएगी। कंपनी में बोनस भी मिलेगा दोस्तों और धमाकेदार Dividend का भी फायदा यहाँ पर investor उठाएंगे। तो यहाँ पर सभी investor को लॉटरी लग चुकी है, जो खरीदना चाहेंगे दोस्तों उनको भी एडवांटेज मिलेंगे। और इस स्टॉक में जब यहाँ पर बोनस मिलता है दोस्तों तो पोजीशन बनानी चाहिए क्या, उससे रिलेटेड भी डिस्कस करेंगे। ज़रूर अंडरस्टैंडिंग करना, कंपनी के फंडामेंटल देखकर ही आपको पता चलेगा कि बोनस का कितना ज़बरदस्त इम्पैक्ट इस स्टॉक के प्राइस पर होगा। तो ज़रूर दोस्तों सभी चीज़ों को देखकर ही डिसीजन लेना, मैं आपको बहुत सी चीज़ें इससे रिलेटेड दिखाने की कोशिश करूंगा। अब देखिए, किसी कंपनी में बोनस आने वाला है या कंपनी में कुछ एडवांटेज वाली जो बातें हमें देखने को मिलेगी उससे रिलेटेड आपको पहले ही पता चल जाएगा दोस्तों, जैसे इसकी डिलीवरी परसेंटेज। अभी देखिए यहाँ पर जिस स्टॉक से रिलेटेड हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं उसमें देखना दोस्तों, यहाँ पर 62% का डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिल रहा है। अब नॉर्मल जैसे कि यहाँ पर 71%, यहाँ पर 75% के ऊपर का भी यहाँ पर परसेंटेज देखने को मिल जाए या 90% के करीब की डिलीवरी देखने को मिल जाए तो समझ जाना उस कंपनी में कुछ खास यहाँ पर आगे होते हुए देखने को मिल सकता है। और ज़रूर दोस्तों आपको बताना भी चाहूँगा, इसमें देखिए 62% की डिलीवरी और यहाँ पर आप देखिए वन करोड़ सेवेंटी टू लैक्स यहाँ पर क्वांटिटी ट्रेड हुई है, उसमें से देखेंगे one crore eighty seven thousand one hundred twelve quantity यहाँ पर investor ने पोर्टफोलियो में खरीद कर रख ली। बोलते यहाँ पर कंपनी में फ़ायदा ज़बरदस्त तरीके से सभी को पता है होने वाला है कल, इसलिए दोस्तों आज देखिए 16 जून को अच्छी खासी क्वांटिटी उठाई गई है। अभी इसमें जो एंट्री लेने के लिए सोच रहे हैं दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा बहुत ही सॉलिड तरीके से यहाँ पर हमें डाटा देखने को मिलता है। जैसे कि इसके जो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की चेक लिस्ट को यहाँ पर हम पूरी तरीके से देखें दोस्तों, इंटरेस्टिक वैल्यू यहाँ पर अच्छी खासी कंपनी की एफडी से अच्छा ही यहाँ पर रिटर्न प्रोवाइड कर रही है। Dividend में भी गुड परफॉर्मेंस है, एंट्री पॉइंट अल्सो अच्छा है, नो रेड फ्लैग दोस्तों। A S M G S M list में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कंपनी पर, ना कोई यहाँ पर ज़्यादा कर्जा भी दोस्तों। और आपको कहूँगा कि कंपनी लगातार अपने में इम्प्रूवमेंट ला रही है। एक तो कंपनी के शेयर कहीं पर गिर भी नहीं दोस्तों, पावर सेक्टर की कंपनी है, बट आपको कहूँगा इसमें कोई भी शेयर गिर भी नहीं देखने को मिल रहा है। प्राइस देख सकते हैं कितना है, तो 242 पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है और अच्छी तरीके से इसके 6 महीने के रिटर्न देखे 25% के रिटर्न यहाँ पर स्टॉक ने कमा दिए investor को। और दोस्तों इसके जो रिजल्ट है कल आने वाले हैं, इस पर आपकी पूरी नज़र रहनी चाहिए और आपको यहाँ से पता चलेगा इस कंपनी का यहाँ पर जो बोनस रहेगा वो, और दूसरी बात दोस्तों Dividend. और इसके कल क्वार्टर फोर के नतीजे से भी हमें एक्सपेक्ट होगा दोस्तों कि अच्छी तरीके से इसके रिजल्ट आएंगे बोलकर। Power grid corporation of India ऐसे कंपनी के रिलेटेड यहाँ पर डिस्कस करें दोस्तों, जिसका नाम मैंने आपको अभी बता दिया। बहुत से investor को चिंता होती है नाम जानने के, तो वो यहाँ पर वो समझ चुके होंगे। अब देखिए इसकी जो यहाँ पर 17 जून को जो मीटिंग होने वाली उसमें यहाँ पर कुछ चीज़ें रखी गई दोस्तों। कंसीडर यहाँ पर करने वाले ऑलमोस्ट कुछ आइटम यहाँ पर उन्होंने बता दिए, जैसे कि फाइनेंशियल रिजल्ट दोस्तों, दूसरी चीज़ यहाँ पर उन्होंने बताई है recommendation for of final dividend के बारे में भी, और subject to approval of the share holder in the ensuing annual general meetings declare of bonus share subject to approval share holder of the company. तो देखिए दोस्तों ऐसी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाली, तो इसलिए आप तैयार ही रहना। और आपको यहाँ पर कल रेशो भी पता चलेगा, एक शेयर पर एक शेयर फ्री मिलेगा या दो शेयर पर एक शेयर फ्री मिलेगा। ऐसी चीज़ें आपको कल ही देखने को मिलेंगे। सभी के सभी यहाँ पर आप फोकस रहना इस स्टॉक पर, और मुझे लगता है पोजीशन बनाने के लिए भी राइट यहाँ पर आप डिसीजन ले सकते हैं। अब देखिए ऐसा नहीं होता दोस्तों कि आज हमने शेयर ले लिया, कल बोनस की न्यूज़ आई, उसमें आपको स्ट्रांग कंपनी है इस वजह से अच्छा खासा यहाँ पर 2-4% 5% का तेज़ी भी देखने को मिल जाएगा। और आपको बताना भी चाहूँगा रिजल्ट भी अच्छे आ गए तो उसका भी इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा हो जाएगा। बट दोस्तों यहाँ पर आप देखिए कंपनी में आपको वैल्यू नज़र आती है, आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के investor उसके अंदर बनना चाहेंगे तो यहाँ पर उसमें कंटिन्यूटी करनी चाहिए। क्या होता है रिवर्स वर्क करती है कभी-कभी कंपनी का यहाँ पर शेयर का प्राइस, क्योंकि देखिए बोनस दे देगी, रिजल्ट खराब आ गए तो फिर यहाँ पर डाउन ट्रेंड दिखाएगा। इसलिए कहूँगा कि आप यहाँ पर सोचकर इन्वेस्ट करना। मुझे ज़रूर लगता है दोस्तों कि इसके यहाँ पर रिजल्ट थोड़े ठीक ठाक ही आएंगे, और बट दोस्तों इसका बोनस के बाद में ये स्टॉक अच्छा यहाँ पर आपको इंप्रूवमेंट दिखाएगा। उसके पीछे के रीज़न मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना चाहूँगा इसके रेवेन्यू की। और यहाँ पर आप देखिए पर 2018 से लेकर 2021 तक, यहाँ पर 2020 तक की पर ईयरली बेसिस की बात करें रेवेन्यू अच्छी तरीके से बढ़ा है। नेट प्रॉफिट भी देखेंगे तो बहुत ही बढ़िया तरीके से इंप्रूव है दोस्तों। कंपनी प्रॉफिटेबल है, नो डाउट कि कंपनी में कोई कमी है बोलकर, इसलिए इसके कल रिजल्ट के बाद में इसमें अप ट्रेंड जरूर बनेगा और ये स्टॉक धमाकेदार आपको परफॉर्मेंस भी दिखाएगा। सेल्स देखिए इसकी पिछली अच्छी तरह की परफॉर्मेंस में रही, नेट प्रॉफिट भी बढ़िया रहा। और इसके यहाँ पर हम रिकमेंडेशन की बात करें एनालिसिस की 95% है दोस्तों, इसमें ज़रूर आप बेनिफिट उठा सकते हैं। वैल्यूएशन के भी यहाँ पर जो पी रेशियो के रिलेटेड कंपेयर करें तो उसमें भी हमें वैल्यू नज़र आ रही है, अच्छा खासा यहाँ पर वैल्यूएशन पर स्टॉक है, ट्रेड जो यहाँ पर करना चाहेंगे उनके लिए। अब देखिए इसके यहाँ पर मार्केट कैप की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको यहाँ पर बहुत सी चीज़ें देखने को मिलेंगी। बैलेंस शीट पर ज़रूर कभी इसका जो लेटेस्ट जो कर्जा कम हुआ है दोस्तों उसको जाकर चेक करना, आपको वो भी पता चल जाएगा। अभी कंपनी का मार्केट कैप देखिए कितना है, तो पूरी तरीके से यहाँ पर आपको बताना भी चाहूँगा दोस्तों one lakh twenty six thousand सिक्स हंड्रेड एट्टी टू करोड़ का market cap, company large cap वाली है। और कर्जा देखिए कितना है यहाँ पर one lakh forty seven thousand nine hundred seventy nine. बोले तो कंपनी पर जो अभी फ़िलहाल कर्जा है वो कम भी हुआ है, रिड्यूस किया है ज़रूर, बट थोड़ा बहुत अभी कंपनी पर और भी कर्जा है, इसलिए आप यहाँ पर समझ कर ही इन्वेस्ट करना। पावर सेक्टर को दोस्तों यही यहाँ पर प्रॉब्लम होता है, क्योंकि उनके वर्क और जो यहाँ पर डेवलपमेंट के काम होते हैं उसमें ज़्यादा पैसा लगता है, इसलिए उन्हें कर्जा लेना ही पड़ता है। यही चीज़ यहाँ पर बहुत से investor को क्वेश्चन मार्क ला लेती है इन्वेस्ट करने के लिए क्या करे बोलकर। तो आप यहाँ पर ज़रूर सोच सकते हैं, मैंने जैसे डिटेल बताई, इसके टारगेट भी देखिए टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीज़ तक का इसका टारगेट अभी देखने को मिलेगा। और इसमें देखना दोस्तों बड़े investor इस अल्सो इन्वॉल्व है। जैसे यहाँ पर हम बात करें तो आपको बताना चाहूँगा फॉरेन निवेशक देखिए उनके पास भी अट्ठाईस परसेंट का स्टेक है। म्यूचुअल फंड देखिए सेवन परसेंट के ऊपर का स्टेक, इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन सिक्स परसेंट, जो नॉन इंस्टीट्यूशनल investor है सिक्स परसेंट के ऊपर है। प्रमोटर भी देखिए फिफ्टी वन परसेंट का स्टेक रखते हैं, तो अच्छी बात है। और यहाँ पर ups and down power sector में बहुत से देखने को मिले हैं, इसलिए आपको कहूँगा थोड़ा पोजीशन ही यहाँ पर बनाना चाहेंगे तो बना सकते हैं। ज़्यादा लॉन्ग टर्म की सोच मत रखना, इसमें उतना एक्सपेक्टेशन के हिसाब से परफॉर्म नहीं कर पाएगा। Thank you so much दोस्तों।